हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका मेंटोर A.K.Singh और आज फिर हम अपनी DSSSB, एक minute, DSSSB PGT Political Science की तैयारी करेंगे। और पॉलिटिकल साइंस में आपका आज क्या शुरू होना है, यानी क्लास ट्वेल्थ की NCERT शुरू होनी है। और क्लास इलेवन तक में जितने भी सारे आपके टॉपिक थे, जितने भी क्वेश्चन थे वो आपने लिख लिए होंगे। यानी कि आपने क्या लिख, किस तरह लिखना था, लेसन नंबर वन, नाम पाठ का, और कहीं ना कहीं जो जो क्वेश्चन, एक क्वेश्चन था, दो क्वेश्चन था, जितने भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट थे वो आपको लिख लेने थे। अब ये जो यानी कि कक्षा बारह की पॉलिटिकल साइंस की किताब है, ये आपको क्या बता रही है, यानी कि ये आज़ादी के अवसर की बात बताती है, यानी कि राष्ट्रीय निर्माण में चुनौतियाँ जो आई हैं उसके बारे में जिक्र कर रही है। यानी कि पहला चैप्टर कर रहा है राष्ट्रीय निर्माण की चुनौतियाँ। अब राष्ट्रीय निर्माण में क्या-क्या चुनौती आई थी, जब हिंदुस्तान और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ 1947 में, तो कहीं ना कहीं खाने की, ज़मीन की, खेती की, धन की, तो ये कहीं ना कहीं बहुत सारी चीज़ों का क्या हुआ था, चुनौती आई थी। पाकिस्तान ने ये कहा था कि जब तक हम अपने क्या है करेंसी छापते नहीं है तो हम तब तक क्या है भारत की करेंसी को यूज़ करेंगे। जो चीज़ें कहीं ना कहीं पाकिस्तान से हम लेते थे वो उसका दिक्कत हुई थी। तो यानी कि इस चैप्टर में आपको वो पढ़ना है जो मेन मेन सारी चीज़ें आपके सामने आई हैं। ये तो है बच्चों के हिसाब से। अब आती है हमारे पॉलिटिकल साइंस के हिसाब से मेनली चीज़ें क्या क्या आती हैं। अब जो देखो पेपर दिन पे दिन होता जा रहा है हार्ड, तो आपको चीज़ें लेके चलनी पड़ेगी। अब फिर जो चीज़ें आप कहोगे कि ये कहाँ से आ रहा है, ये तो हमने देखा ही नहीं, तो ये इस तरह की चीज़ें जैसे है सन उन यानी कि 1947 में 15 और 14 यानी 14-15 अगस्त की मध्य रात्रि को हिंदुस्तान आज़ाद होता। क्या है, 14 अगस्त nineteen sorry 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 1947 को पाकिस्तान आज़ाद हुआ था, ठीक है। और 15 अगस्त यानी कि बारह बजकर ए एम पर, ए एम तो आप समझ गए, रात्रि अगस्त 1947 को इंडिया। तो इसलिए कहीं ना कहीं ये एक मिनट का अवसर रखा जाता है, इसलिए रात्रि लिखा गया। स्वतंत्र भारत में प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने इस रात को संविधान सभा के एक विशेष सत्र को संबोधित किया। उन यानी कि आपने देखा होगा आ, किस किस बच्चों ने लोकसभा वाली जो शो आता था जिसमें संविधान के बारे में और सही न, कहीं ना कहीं सारी चीज़ें बताई गई, तो उसमें भी इस चीज़ का जिक्र हुआ है उस चीज़ में इस चीज़, और वो 26 एपिसोड है, यानी 26 एपिसोड में आपको बहुत सारी चीज़ें उसमें सीखने को मिलेंगी, तो उसे ज़रूर देखना कभी टाइम मिले तो। फिर आगे आता है इस यानी कि इनका यह प्रसिद्ध भाषण किस नाम से है? भाग्यविधि से चर प्रतीक्षित भेंट, यानी कि ट्रस्ट विद डेस्टिनी। और ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं अगर पूछा जाए तो पूछा जा सकता है, ये होता है इम्पोर्टेंट, यानी कि क्या है ये आप बिल्कुल एज इट इज़ ऐसे के ऐसे लिख लीजिए, यानी कि स्वतंत्र भारत के प्रधान प्रधानमंत्री इतने थे और संविधान सभा को संबोधित किया, इनका प्रसिद्ध भाषण ये, यानी कि यहाँ से इस तरह के क्वेश्चन उठ सकता है क्योंकि नई कॉन्सेप्ट है और ये कहीं ना कहीं बच्चों के लिए पॉलिटिकल साइंस में आपकी एनसीईआरटी से ही है और यही आपको पढ़ानी है बच्चों को जब आप टीचर बन जाओगे। चलिए आगे चलते हैं। तो सबको पता चल गया अभी पंद्रह तारीख, यानी पंद्रह तारीख नाइनटीन फोर्टी सेवन। अब आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ, छब्बीस जनवरी 1950 से क्या हुआ था? देखिए ये चीज़ आपको तीन चार डेट याद करनी पड़ेगी। पंद्रह अगस्त 1947, फिर आती है 26 नवंबर 1949, फिर आती है 26 जनवरी 1950। ये तीनों डेट इंपॉर्टेंट है। एक में आज़ाद हुआ, एक में संविधान बन के तैयार हुआ और एक में संविधान लागू हुआ। यानी कि ऑफिशियल डेट हम इससे मानते हैं कि यहाँ से हम सारी चीज़ें शुरू करते हैं, ठीक है। अब इसमें यानी कि देखिए इसमें भी न्यूज़पेपर है, कौन सा है? द हिंदुस्तान टाइम्स का पेपर है, जो कि उस टाइम से छपा आ रहा है और ये मान के चलिए पुराने टाइम से छपता आ रहा है। End of 200 year old British rule in India, ठीक है, ये कहीं ना कहीं बात कही गई है। आ, पर हमारे तो जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हमें वो देखनी। चुनौतियाँ आपको मैंने बताई दी है, चुनौतियाँ हमारे काम की नहीं है क्योंकि चुनौती कभी भी हमारे pgt के पेपर में नहीं आएगी। pgt के पेपर में ये बच्चों वाली आपका जब आ, कहीं ना कहीं आप pgt लेवल के टीचर बन जाओगे तब इस तरह क्वेश्चन जरूर डालना जिससे बच्चा को आ, क्या है सारी चीज़ें पता चल जाए जब यूटी होते हैं। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कल हम अंग्रेजी राज की गुलामी से आज़ाद हो जाएंगे, लेकिन आधी रात को भारत का बंटवारा भी हो गया, इसलिए कल का दिन हमारे लिए खुशी का दिन होगा और गम का भी होगा। ये निम्नलिखित कथन यानी कि निम्नलिखित कथन किसका दिया है, तो आपसे पत, इस तरह से पूछा जाता है और ये आपको लिख लेना है, गांधी जी का कथन है। और फिर आप कहोगे कथन यार मैंने पढ़ा तो था, या फिर ये कथन कहाँ से आ गया मुझे समझ में नहीं आया। तो ये आपको पता होना चाहिए इस तरह कथन ये आपके एनसीईआरटी से पूछे जा रहे हैं, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अब ये क्या है, यानी कि बच्चों को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए इस तरह की चीज़ें। अब ये कह रही है टाइम ट्रेवल जा करके मुझे उस दिन जाना है, ठीक है। ये टिकट थे उस टाइम पे रिपब्लिक ऑफ इंडिया। हाँ, आपसे कोई क्वेश्चन कभी जैसे कोई पूछने लगे कि भारत का नाम क्या है, तो भारत का नाम रिपब्लिक ऑफ इंडिया है, ध्यान रखना, क्योंकि आप पॉलिटिकल के स्टूडेंट हो, पॉलिटिकल के स्टूडेंटों को ये ज़रूर पता होना चाहिए कि इंडिया का नाम, यानी कि भारत आपके, या इंडिया कह लो, कुछ भी कह लो, हिंदुस्तान कह लो, आपके इसका नाम क्या है, रिपब्लिक ऑफ इंडिया, ठीक है। बहुत से बच्चों ने यानी कई बार जैसे सर्वे वर्वे होता है या फिर आपके पॉलिटिकल वॉलिटिकल क्लास में बच्चे ये नहीं बता पाते। चलिए आगे चलते हैं। फिर आगे आता है 11 अगस्त 1949 को कराची में पाकिस्तान की संविधान सभा में अध्यक्षीय भाषण देते हुए क्या कौन थे, मोहम्मद अली जिन्ना। और आपसे पूछा जाए, ये डेट पूछी जा सकती है, इसलिए मैंने अंडरलाइन कर ली थी या फिर एक तरह से मार्क कर लिया था, तो आपको पता होना चाहिए कि ये डेट इसलिए इम्पोर्टेंट है। तो आगे चलते हैं। और कहीं ना कहीं हमारे जो संविधान है, यानी कि हमने क्या कहा था कि हम अपने संविधान के टाइम तक तक क्या करेंगे, यानी कि हमें अंग्रेज़ों की ज़रूरत पड़ी थी, ठीक है, बहुत सारी चीज़ों में। पर क्या कहा था, यानी कि पाकिस्तान ने कहा था कि हमें कोई ज़रूरत नहीं है, हम अपना संविधान खुद बना लेंगे। हमें यानी कि नाइनटीन, इनका सीधे सीधे मान के चलो 1947 से ही ये आज़ाद माने जा रहे थे और इनका कोई अपने आप संविधान बना के चल लिए थे, ठीक है। पर हमारा जो संविधान था, इसी वजह से हम थोड़े से एडवांस हैं आज भी, कि कहीं ना कहीं उस चीज़ के लिए हमने वेट किया और हमारे काबिल लोगों ने हमारे संविधान को बनाया। अब आता है दो राष्ट्रीय सिद्धांत। दो राष्ट्रीय सिद्धांत में आपको पता है क्या हुआ था, भारत और पाकिस्तान, यानी कि भारत और पाकिस्तान का बंटवारा हुआ था और वही कहीं ना कहीं दो राष्ट्रीय सिद्धांत का विभाजन के तौर पर माना जाता है। चलिए आगे चलते हैं। फिर ये आपको सारी कहानी देखिए। अब इस दृश्य को आज के नज़रिए से देखें तो यार शांत दृश्य है, पर यही कहीं ना कहीं उनसे पूछो, आज आपसे आपका घर छीन लिया जाए और कह दिया जाए यहाँ से जाओ किसी और जगह बस जाओ, वहाँ पर क्या है आपके सब चीज़ें छीन ली जाए तो क्या दृश्य होगा। तो वही कहीं ना कहीं ये वही दृश्य है जिसमें क्या है, हिंदुस्तान के लोग अपनी ज़मीन जायदाद सब कुछ बेच कर पाकिस्तान ट्रांसफ़र हुए, पाकिस्तान के लोग हिंदुस्तान हुए, तो कहीं ना कहीं। और सबसे बड़ा एग्जाम्पल है आपके कौन, एमडीएच का नाम सबने सुना होगा। और एक एक और नाम है जिनकी दवाइयाँ बनती हैं, उनका नाम याद नहीं आ रहा मुझे, तो उनका नाम और है, वो अगर मुझे याद आया तो मैं बताऊंगा। तो वो भी कहीं ना कहीं इसी तरह के बंटवारे की वजह से भारत आए थे। आगे चलते हैं और जो इम्पोर्टेंट चीज़ है उसे देखते हैं। ये गांधी जी क्या है, गांधी जी किससे मिल रहे हैं, बस देखिए गांधी जी के साइड में इन दोनों लेडीज़ का नाम क्या था, कोई बता सकता है? इन दोनों का नाम क्या था जो गांधी जी के साथ रहती थी? एक बार क्वेश्चन पूछा गया है, पर वो भी आपके टीजीटी पीजीटी में नहीं पूछा गया, ऐसे ही पूछा गया है। चलिए आगे चलते हैं। अब आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से देखिए, तो गांधी जी की मृत्यु का वही अगर हंसी खेल में आपसे क्वेश्चन पूछ ले जाए, वैसे तो इस, इस तरह के क्वेश्चन कभी भी हंसी खेल में पूछे नहीं जाते, पीजीटी लेवल का जब पेपर होता है। 30 जनवरी 1948 के दिन ऐसे ही हिंदू यानी कि एक तरह से नाथूराम गोडसे ने गांधी जी को संध्या का कालीन प्रार्थना के समय उनकी तरफ चलते आया और नज़दीक पहुंचते ही उन्होंने गांधी जी को 3 गोली चला दी और गांधी जी के एक तरह से तुरंत ही मौत हो गई थी। इस तरह के न्याय और सहिष्णुता को आजीवन समर्पित एक आत्मा का दो यानी कि उनका विलय हो गया था, यानी कि एक तरह से वो कहाँ पर हो गए थे, प्रभु को मिलन हो गए थे। तो ये कहीं ना कहीं आपसे पूछा जा सकता है कि किसने मारा था, नाथूराम गोडसे ने, टाइम क्या था, ये था, और आपसे इस तरह की चीज़ें पूछी जा सकती है कभी भी, यानी कि डेट पूछी जा सकती है तो आपको पता होना चाहिए। डेट सबको याद है क्योंकि भैया आज तक मौन रखते हुए आए हैं, तो कहीं ना कहीं सीबीएसई वाले बच्चों को तो ये डेट जरूर याद होगी, पर ईयर 1948 याद कर लेना, ठीक है, यानी कि भारत आज़ाद होती एक साल बाद। अब आता है रजवाड़ों की संख्या, यानी कि आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भारत के यानी कि भारत के आज़ाद होने से पहले या फिर उस टाइम तक कितने रजवाड़े थे, तो रजवाड़े थे 565, ठीक है, 566 रजवाड़े थे। अब रजवाड़ों की संख्या कैसे कैसे है, रजवाड़ों की संख्या भी आपको दिखाता हूँ, रुक जाओ एक मिनट। अच्छा, इसमें रजवाड़ों की संख्या नहीं दी गई है, पर हाँ रजवाड़े आपको पता होना चाहिए, यानी कि 596 वाला जो था वो 596 वाला ही पूछा जाता है, तो आपको यही पता होना चाहिए।
अब एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है आपसे, वो कौन सा क्वेश्चन है? वो है शांतिपूर्ण बातचीत के जरिए लगभग सभी रजवाड़ों ने उनकी सीमाएं आज़ाद हिंदुस्तान के यानी कि इंडिया के नाम कर दिए। पंद्रह अगस्त नाइनटीन से पहले भारत के संघ में शामिल हो गए थे। अधिकतम रजवाड़े में शासकों ने भारत के संघ में अपना विलय कर एक सहमति पत्र हस्ताक्षर किया था। इस सहमति पत्र को इंटरमीडिएटरी ऑफ एक्सेशन कहा जाता था। यही क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना, ठीक है। ये छोटे छोटे क्वेश्चन जो हैं, ये छोटे छोटे, अभी आपको लगेगा छोटे छोटे क्वेश्चन है, पर ये क्या पूछे लेगा, ये वर्डिंग दे देगा, ये किससे संबंधित है, इसे क्या कहा जाता है, तो आप ढूंढोगे क्या कहेंगे भाई, क्या कहेंगे, क्या कहेंगे, तो ये कहीं ना कहीं इस चीज़ का पता होना चाहिए। चलिए आपको पता, और आखिरी में कौन से कौन से जम्मू कश्मीर, हैदराबाद और जूनागढ़, ये वाली आपको कहानी पता ही होगी। हैदराबाद को आपको आ, सरदार पटेल ने पुलिस के बल करवाया था, जम्मू कश्मीर और ये जम्मू कश्मीर का आ, राजा का वो ड्रॉप चला गया था, यानी कि उससे जहाज से बुला ही लिया था। आखिरी में बचा था ये जूनागढ़, और जूनागढ़ ने अपने आप ही दे दिया था क्योंकि वहाँ पर हिंदू लोगों की जनसंख्या थी ज़्यादा। चलिए आगे चलते हैं। फिर आता है यानी कि एक और क्वेश्चन पूछा जा सकता है, 1920 में कांग्रेस का यानी कि नागपुर अधिवेशन हुआ था। तो ये आपको अधिवेशन तो सारे मैं कराऊंगा ही क्योंकि अधिवेशन है इम्पोर्टेंट, ठीक है। एक नागपुर अधिवेशन और एक आपका लाहौर अधिवेशन, ठीक है। अब आता है सबसे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो कि कभी भी आपसे पूछा जा सकता है कि भाषा के आधार पर कौन सा राज्य बना है? आंध्र प्रदेश, सॉरी आंध्र आंदोलन आंध्र प्रदेश नाम से अलग राज्य बनाने के लिए चला गया आंदोलन था। इसकी मांग में मद्रास प्रांत में तम, तेलुगु सॉरी तेलुगु भाषा इलाकों को अलग करके एक नया राज्य आंध्र प्रदेश बनाया गया था, सॉरी बनाए जाने की बात कही थी। आखिरकार 1952 में दिसंबर में प्रधानमंत्री ने आंध्र प्रदेश नाम से अलग राज्य बना दिया था और उसके बाद से अभी तक को यही मांग उठती है, हमें भी अलग कर दो, हमें भी अलग कर दो, हमें भाषा के आधार पर अलग कर दो, हमें इसके आधार पर अलग कर दो। तो ये कहीं ना कहीं हुई नहीं है, ये मांग समाप्त हो गई थी। फिर आगे चलते हैं, यानी कि आगे देखते हैं फिर आया था स्ट्रगल फॉर सर्वाइवल 19 यानी कि 1953 में जुलाई 26 को। शीर्षक यह कार्टून के दौरान इसे बताया गया था कि इस भाषा के आधार पर कहीं ना कहीं ये कह रहे हैं कि हमें अलग कर दो, इस तरह से हरियाणा वाले कह रहे हैं अलग कर दो, कर्नाटक वाले कह रहे हैं। आंध्र प्रदेश के गठन के साथ ही देश के दूसरे हिस्से के में भाषा के आधार पर राज्य का गठन करने की संघर्ष हुआ। इस संघर्ष के बाध्य होकर केंद्र सरकार ने 1953 में पुनर्गठन आयोग का कर दिया था। इस आयोग की रिपोर्ट के अनुसार 1956 में आ, में राज्य का पुनर्गठन अधिनियम पास हुआ और इस अधिनियम में चौदह राज्य और छः केंद्र शासित प्रदेश थे, ठीक है। और यही पे एक है लौता क्या है, आंध्र प्रदेश, जो क्या है भाषा के आधार पर बटा हुआ है। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि भाषा के आधार पर कौन सा राज्य बटा हुआ है और कब बटा था, तो ये आपको पता होना चाहिए। ये कॉमेडी इसलिए यानी कि कार्टून के बारे में इसलिए बताया जा रहा है क्योंकि आजकल इस शीर्षक के कार्टून भी पूछ लिए जाते हैं कि ये ये जो यानी कि ये कार्टून है इस शीर्षक का ये कब आया, कुछ पता नहीं है, थोड़ा सा इस चीज़ का ध्यान रखिए, इसलिए मैं आपको छोटी छोटी चीज़ें भी करा के चल रहा हूँ। अब आता है नए राज्यों का निर्माण की बात आई थी, नए राज्यों के निर्माण की बात है, इसके बाद आपके सारे क्वेश्चन आंसर शुरू हो जाते हैं। नए राज्यों के निर्माण के यानी कि भाषा और वर राज्य का पुनर्गठन करने के सिद्धांत को मान लेने का अर्थ यह नहीं था कि सभी राज्यों के अपनी भाषा के अनुसार चल पड़े कि मेरी भाषा हिंदी है जी मैं अपना राज्य बना दूंगा, मेरी भाषा तमिल है जी मैं अपना राज्य बना दूंगा, मैं उर्दू है जी मैं उर्दू का बना दूंगा, मैं फारसी हूँ जी फारसी का बना दूँगा। तो यही कहा गया था कि ऐसा कुछ नहीं होगा, एक ही बना था और इसका आपको पता ही है। ए, एक प्रयोग द्विभाषीय राज्य मुंबई के रूप में किया गया था जिसका गुजरात और मराठी भाषा बोलने वाले लोग थे। एक जन आंदोलन के बाद 1960 में महाराष्ट्र और गुजरात राज्य बना था, ठीक है। ये था दो यानी कि दो भाषीय राज्य वाला, दो भाषीय राज्य वाला गुजरात और महाराष्ट्र की बात आई थी, ठीक है। पंजाब में हिंदी और क्या है, हिंदी भाषा और पंजाबी भाषा दो समुदाय थे। पंजाबी भाषा के लोग अलग राज्य की मांग कर रहे थे और कहीं ना कहीं बाकी राज्यों की तरह 1956 में नहीं ही माना गई और 10 साल बाद 1966 में पंजाब भाषा इलाके को पंजाब का राज्य दर्जा दिया गया। और ये कहीं ना कहीं जब बढ़ते चले गए, मतलब प्योरली सबसे पहले जो आपसे पूछा जाएगा वो पूछा जाएगा आंध्र प्रदेश वाला, ठीक है। ये तो कहीं ना कहीं पुनर्गठन आयोग के हिसाब से बटे हैं, यानी कि आप जो यानी कि अब आप कहने लगोगे कि एन एम कि ये भी बट रहे ये बट रहे, नहीं, ये जो पुनर्गठन आयोग देखो ये वाला है आंध्र प्रदेश, ये किस हिसाब से बटा 1953 के, और कहीं ना कहीं आपके जब क्या है कानून बन रहे थे उस हिसाब से बटा, ठीक है, 1952 के हिसाब से। और ये किस हिसाब से बट रहे हैं, सॉरी ये किस हिसाब से बट रहे हैं 1956 में जो बाकी, यानी कि 1966 में पंजाब बटा, फिर 1972 में यानी कि जो क्या थे, देखो यहाँ था, कहाँ गया कहाँ गया कहाँ गया, ये रहा, ये चौदह यानी कि चौदह जो राज्य थे इसमें से टूटते चले गए। और यानी कि एक से चार तक आपको पता ही है, यानी कि आर्टिकल एक से चार तक कैसे कैसे कहता है कि हमारे विलय करना है, हमें उसे बांटना है, तो कहीं ना कहीं उस चीज़ के हिसाब से बटे हैं ये, और ये उस हिसाब से बटा है जिस हिसाब से भाषा के आधार पर कहा जाता है, यानी कि ये पुनर्गठन आयोग के हिसाब से और ये नए राज्य, यानी कि नए राज्य के हिसाब से और वो भाषा के हिसाब से कहीं ना कहीं बांटे गए थे, पर कहीं ना कहीं समझा जाता है भाषा का। फिर आता है 1972 में एक बार फिर राज्यों का पुनर्गठन का एक बड़ा प्रयास हुआ और आसाम में अलग करने की 1957 में मेघालय को बनाया गया। इस साल मणिपुर और त्रिपुरा भी अलग राज्य के रूप में अस्तित्व में आया। मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश 1987 में वजूद में आए। नागालैंड और सेवन सिस्टर की कहानी यहीं से शुरू होती है, ये ध्यान रखना। सेवन सिस्टर में कौन कौन सी आती है? सेवन सिस्टर बताओ, सेवन सिस्टर में कौन कौन सी चीज क्या है आपके स्टेट आते हैं वो भी बताने हैं आपको, ठीक है। बहरहाल राज्यों का पुनर्गठन सिर्फ, सिर्फ भाषा के आधार पर बनाया गया, ऐसी बात नहीं है, यानी कि बाद में वर्षों में अनेक उप क्षेत्रों में अलग क्षेत्रीय सांस्कृतिक और विकास मामलों के क्षेत्र में असंतुलन के के अलावा उठ यानी कि इस तरह की चीज़ें उठने लगी। अब तेलंगाना की जो बात आई थी, यानी कि दो जनवरी सॉरी दो जून उन्नीस सौ जो चौ यानी कि 1953 में आंध्र प्रदेश बटा किससे, यानी कि आंध्र प्रदेश देखो यहाँ पर आया था आंध्र प्रदेश, कहाँ गया आपका आंध्र प्रदेश, एक मिनट, ये आ रहा आपका आंध्र प्रदेश, यानी कि आंध्र प्रदेश कहाँ से आ, आ रहा है, आंध्र प्रदेश आपका की मांग मार यानी कि महाराष्ट्र प्रांत के इसमें से बटी थी, ठीक है। और ये कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री ने इनकी बात सुन ली थी, ठीक है, यहाँ पर बात खत्म हो गई थी। अब तेलुगु भाषा की बात थी। अब जो ये था ये वाला आपका कॉन्सेप्ट यानी कि 2014 वाला, यानी कि 2 जून 2014 को तेलंगाना को एक नया राज्य के रूप में जोड़ा गया था और राज्य का पुनर्गठन के आधार पर समाप्त नहीं हुई थी। देश में अनेक इलाकों में छोटे-छोटे अलग-अलग राज्य बनाने की मांग लेकर आंदोलन चल रहे थे और महाराष्ट्र में क्या है, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में हरित प्रदेश की। और आपने एक चीज़ सुनी होगी जब आ, मायावती जी थी उनके टाइम पर चार कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश को चार उसमें क्या, क्या किसमें बांटना था, राज्य में बांटना था। वो क्या था, हरित प्रदेश, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, पश्चिमी, यानी कि इस तरह से चार पार्टों में बांटना था। तो वो वाली भी कहीं ना कहीं बात थी, तो इस चीज़ में वही कहीं ना कहीं कैंसिल करा गया। ये लास्ट जो था आपका तेलंगाना है, ठीक है। तो ये था आपका आज का चैप्टर। फिर इसके बाद प्रश्नावली है, प्रश्नावली, ठीक है। तो ये थी प्रश्नावली। तो ये आने की इसमें से ये पूछा जाएगा, ये इंपॉर्टेंट लिख लो, सारा का सारा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। एक जो चीज़ आपको मैंने बताई है सारी की सारी वो लिख लेना, यानी कि अब आ गई है आपके थोड़ी सी ज़्यादा चीज़ें लिखने वाली, क्योंकि ट्वेल्थ के क्लासेस में ज़्यादा चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है बच्चों। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई है। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और पे यानी कि तैयारी करो आराम से, हाई फाई तैयारी मत करो, अभी बहुत टाइम है आपके पास, ठीक है। सीधे सीधे मैं मान के चल रहा हूँ पेपर आपका वही होगा सितंबर, अक्टूबर या नवंबर में, ठीक है। यानी कि सीधे सीधे आपके पास सात से आठ महीने हैं, ठीक है। तो अभी पहले एन सी ई आर टी पढ़ेंगे, फिर क्या नाम प्रैक्टिस, फिर क्या नाम सारी सारी थ्योरी पढ़ेंगे, फिर क्या मल्टीपल सारे क्वेश्चन करेंगे और फिर क्या आखिरी में करेंगे हम प्रैक्टिस सेट। तो इस तरह से करनी है हमें तैयारी। चलिए ठीक है बच्चों, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.